नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 6 अक्टूबर 2021 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़, एक्सप्लेन page से important articles, world page, economy page, इन सभी से बची हुई जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो भी देखेंगे। फर्स्ट जो हम न्यूज़ देखेंगे वो रहेगी कि जो मूडीज़ की जो रेटिंग आती है उसमें अभी इंडिया का जो स्टैंड है उसको अपग्रेड कर दिया गया है नेगेटिव से स्टेबल इकोनॉमी की कैटेगरी में, जानेंगे। दूसरा, कश्मीर में तीन सिविलियंस की डेथ हो गई जिनमें एक बिजनेसमैन भी थे, कश्मीरी पंडित थे उनकी। इसके अलावा नेक्स्ट जो न्यूज़ देखेंगे वो रहेगी हमारी कि अगर पंद्रह साल से पुराना कोई व्हीकल है और उसके रजिस्ट्रेशन को रिन्यू कराया जाएगा तो आप मान के चलो आठ गुना ज़्यादा चार्जेस देने पड़ेंगे। ये प्रोविज़न अभी किया गया है। इसके अलावा एक्सप्लेन page पे आज हम फर्स्ट आर्टिकल डिस्कस करेंगे, वो रहेगा क्लाइमेट साइंस को पहली बार Nobel अवार्ड मिल रहा है। ये बहुत ही अच्छी बात है कि रिकग्निशन मिल रहा है इंटरनेशनल लेवल पे, क्योंकि क्लाइमेट चेंज अपने आप में बहुत बड़ी रियलिटी है और वो भी फिजिक्स में। ओके, तो जानेंगे इसको पूरा डिटेल में। दूसरा हम देखेंगे फेसबुक, व्हाट्सएप की जो ये कंपनियों का या फिर जो इनके प्लेटफॉर्म्स थे ये काम नहीं कर रहे थे, कल परसों रात की बात है, तो उसके पीछे क्या वजह है वो देखेंगे। और तीसरा हम देखेंगे कि जो डिप्रेशन के शिकार लोग हैं उन लोगों को कैसे बचाया जा सकता है, एक instrument that is deep brain stimulation या डीप ब्रेन स्टिमुलेटर का यूज़ करके एक एक्सपेरिमेंट है, उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे। और फिर नेक्स्ट आर्टिकल है Anti-defection Law, इसके बारे में देखो हम ऑलरेडी एक डिस्कशन कर चुके हैं, रिवीजन हो जाएगा। और अभी क्या मुद्दा है वो और सोल्यूशन क्या है इस Anti-defection Law के इफेक्टिवली इंप्लीमेंट ना होने के, मतलब सक्सेसफुली इंप्लीमेंट होने के लिए, राइट। इसके अलावा इकोनॉमी page पे हम जो न्यूज़ डिस्कस करेंगे, एक तो ये कि जो कोल की कमी है उसको सही करने के लिए अभी कैप्टिव माइंस को लगभग ये अलाउ कर दिया है कि वो 50% कोल को सेल कर सकते हैं। अब कैप्टिव माइनिंग क्या होती है, क्या मुद्दा है वो जानेंगे। इसके अलावा जो डिस्कॉम है, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है, उनकी एफिशिएंसी को इम्प्रूव करने के लिए कंपटीशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसके लिए प्राइवेटाइजेशन की तरफ बढ़ना गवर्नमेंट की प्रायोरिटी है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को देखेंगे। इसके अलावा बाकी जो भी एक दो बची हुई छोटी न्यूज़ है उनको डिटेल में देख लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डिस्कशन को डिटेल में। आज से इस वीडियो Analysis में थोड़ा सा चेंज है पैटर्न में। हम सबसे पहले एक्सप्लेन page डिस्कस करेंगे, बाकी बची हुई न्यूज़ बाद में देख लेंगे, ठीक है। अगर कोई एक भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल एक्सप्लेन page पे आता है, अब मान लो कभी एक्सप्लेन page पे इंपॉर्टेंट कुछ है ही नहीं तो, तो फिर क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो इस केस में आज का जो हमारा फर्स्ट आर्टिकल है that is first Nobel for climate science. देखो इस आर्टिकल में हम देखेंगे कि Nobel प्राइज इन फिजिक्स जो है वो अभी तीन इंडिविजुअल्स को दिया गया है। एक इंडिविजुअल तो हैं जिनका नाम है जिर्जियो पारिसी, ठीक है। और दूसरे हैं, मतलब आधा हिस्सा तो देखो इनको मिला है जो Nobel का प्राइज़ है उसका, और आधा हिस्सा इन दोनों के बीच में इधर डिवाइड होगा। ये दोनों कौन कौन है, इनके नाम देख लो, सुकुरो मनाबे और एक है क्लाउस हेजलमैन। तो इन्होंने मिलकर के इधर का जो काम है, मैनाबे और हेजलमैन, इन दोनों का जो काम है इनका तो कि अर्थ पे क्लाइमेट सिचुएशन कैसे प्रिवेल कर सकती है और उसके लिए कैसे करती है, उनको जो भी वेरिएबल्स हैं, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, इनके वेरिएशन को क्वांटिफाई करना और साथ में ग्लोबल वार्मिंग को प्रिडिक्ट करने के लिए क्या इन क्वांटिफाइबल डेटा के ऊपर रिलाई कर सकते हैं या नहीं। तो ओवरऑल पॉइंट क्या आ गया, वही क्लाइमेट की पूरी डिटेल स्टडी। इधर अगर पैरासी की तरफ से स्टडीज़ की बात करें तो इनका ये कहना, इनकी जो रिसर्च थी वो ये कि जो डिसऑर्डर्स हैं या जो फ्लक्चुएशंस हैं फिजिकल सिस्टम में, जो भी हमारे अर्थ के ऊपर फिजिकल सिस्टम प्रिवेल करते हैं, उनमें जो भी डिस्ट्रप्शंस, डिसऑर्डर आ रहे हैं और जो भी वेरिएशन आ रहे हैं, उनके बीच में क्या रिलेशन है करंट जो भी सिनेरियो है। तो ओवरऑल बात आ गई कि क्लाइमेट चेंज एक रियलिटी है। अच्छा, मॉडल जो डिक्लेयर किया गया है मनाबे, जो कि जापानीज साइंटिस्ट है, ज्योग्राफर है, उनके द्वारा मतलब जो ज्योग्राफर है उनके द्वारा, साइंटिस्ट हैं उनके द्वारा ये रिलीज़ किया गया है कि देखो हमारे यहाँ पर जो कोई भी आपने स्टडी की है तो इसमें हाइड्रोलॉजिकल जो वाटर साइकिल है उसका एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट होता है। और दूसरा आपको पता ही है कि ग्लोबल वार्मिंग कैसे होती है। देखो सोलर रेडिएशन आते हैं और उनके लिए जो एटमॉस्फेयर है वो एक ट्रांसपेरेंट मीडिया के थ्रू काम कर की तरह काम करेगा, तो वो सोलर रेडिएशन है वो अर्थ तक पहुँच जाती हैं। फिर उसके बाद में वो जब अर्थ से टकराती हैं तो वो टेरेस्ट्रियल रेडिएशन में कन्वर्ट हो जाती है। अच्छा, इनकमिंग जो वेव्स हैं, सोलर रे, रेज हैं, उनकी वेवलेंथ है वो ज़्यादा होती है, तो इनको लॉन्ग वेव्स भी बोला जाता है। अब वो वेव जब अर्थ सरफेस से टकराती है तो उसके बाद में रिटर्न चली जाएगी स्पेस की तरफ, पर अब इनकी वेवलेंथ है वो शॉर्ट हो जाएगी, तो इसको इनको बोल देंगे शॉर्ट वेवलेंथ। अब होता क्या है कि ये जो एटमॉस्फेयर में जितनी भी गैसेज है, पर्टिकुलरली ग्लोबल वार्मिंग गैसेज, वो क्या करेंगी कि शॉर्ट वेव आउटगोइंग वेव्स को रोक लेंगी। एक हिस्सा जो है वो तो फिर से अर्थ की तरफ फेंक दिया जाएगा, रिटर्न कर दिया जाएगा, और एक हिस्सा है वो स्पेस में चला जाएगा। अभी अर्थ की तरफ रिटर्न वाला जो पोर्शन है ना, ये ही ग्लोबल वार्मिंग क्रिएट कर रहा है। तो एक तो हो गया है सोलर रेडिएशंस का काम करना। अच्छा, दूसरा इधर आप देख सकते हो कि जब कभी भी गर्मी होती है तो टेम्परेचर राइज होने की वजह से ओशियन में जो वाटर पार्टिकल्स हैं, पानी है, वो क्या करता है, गर्म होकर के और वाटर वेपर में कन्वर्ट हो जाता है। और वो वाटर वेपर क्या करती है, गर्म होने के साथ वजह से हल्की होकर के ऊपर की तरफ उठती है। अच्छा, एक तो है गर्म हवा, साथ में है वाटर वेपर, और जब ऊपर की तरफ उठती है तो वो धीरे धीरे ही लेटेंट हीट उसको भी रिलीज करती चली जाती है। तो ऐसे में एक तो हो गया उस हॉट एयर का ऊपर उठने की वजह से एटमॉस्फेयर में टेम्परेचर राइज, दूसरा वाटर वेपर का बनना, और वाटर वेपर अपने आप में खुद एक ग्लोबल वार्मिंग एजेंट है, क्योंकि ये जो रेडिएशन यहाँ से जा रहा है ना अर्थ से टकरा करके फिर से स्पेस में, इनको रोकने का काम करती है वाटर वेपर, ठीक है। फिर उसके बाद में कंडेंसेशन होता है ऊपर अपर लेयर ऑफ एटमॉस्फेयर में और उस, अ, ट्रोपोस्फेयर में, और वहाँ पर जाके कंडेंसेशन के बाद में वो ठंडा होने के बाद में पानी की तरह, बारिश की तरह प्रेसिपिटेट कर जाती है या फिर स्नोफॉल हो जाता है। तो ये जो मैकेनिज्म है, इन्हीं मैकेनिज्म्स को यहाँ पर पूरी डिटेल में समझाया गया है इनके द्वारा, और इसी को लेकर के इनको क्या दिया गया है, Nobel प्राइज़ फॉर फिजिक्स। कि बोले ग्लोबल वार्मिंग जो है ना उसके पीछे ह्यूमन एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही हैं, इनको कंट्रोल करना ज़रूरी है। देखो ये जो साइंटिस्ट्स हैं इनका ये रोल अभी हाईलाइट नहीं हुआ है, इनका जैसे अभी देखें तो 1967 का पेपर है उसको रिकग्निशन मिला और उसके बेसिस पे इनको ये Nobel प्राइज़ मिला है। देखते हैं वो डिटेल्स। 2015 की बात है जब कार, कार्बन ब्रीफ करके एक UK based climate focus online publication है, that means आप देख सकते हो पेपर पब्लिश करने की एजेंसी मान लो या फिर वो जर्नल है, तो उन्होंने ये मांगा कि जो अभी आईपीसीसी की उस टाइम पे 2015 की बात है, फिफ्थ असेसमेंट रिपोर्ट आई हुई थी intergovernmental panel on climate change, तो ये टारगेट था कि सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल रिसर्च पेपर कौन से हैं जो कि क्लाइमेट चेंज के ऊपर काम कर रहे हैं। तब ये जो सुकुरो मानाबे और रिचर्ड वेदरलैंड का एक पेपर था जो कि 1967 में रिलीज हुआ था, आप देखोगे इस पेपर को अच्छे से रिकग्निशन मिलती है इस 2015 की इस ब्रीफिंग में, और इसी पेपर के बेसिस के ऊपर आज आप देख सकते हो कि सुकर, सुकुरो, शुकुरो मानाबे इनको Nobel प्राइज़ मिलता है जब इनकी एज 90 इयर्स हो चुकी है। और उधर दूसरी तरफ जो पेपर के दूसरे को ऑथर थे वेदरलैंड, उनकी तो डेथ ही हो गई 2011 में। इसके अलावा दूसरे दो एक्सपर्ट जो हैं क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड वो ऑलरेडी आपको मैं यहाँ पे बता ही चुका हूँ। तो ऐसे में देखो क्लाइमेट चेंज को Nobel जैसा प्राइज़ मिलना, क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड रिसर्च को, तो ये एक रियलिटी शो करता है कि वाकई में अलार्मिंग सिचुएशन है और अब ये रिकग्निशन मिलना शुरू हुआ है तो प्रॉब्लम को भी धीरे धीरे सॉर्ट आउट किया जाना पॉसिबल हो पाएगा। ठीक है, तो यही चीज़ें बताई जा रही है इसमें, और ज़्यादा कुछ खास है नहीं जिसको हमें ज़्यादा डिटेल में देखने की ज़रूरत हो। आगे वाला आर्टिकल देखते हैं। नेक्स्ट है Anti-defection Law से रिलेटेड और किस तरीके से ये जनरली फेल होता हुआ दिखाई देता है और क्यों डिफेक्शन को डिस्करेज करता है। अब देखो डिस्करेज करने में फेल हो रहा है मतलब कि लोग जो हैं एक पॉलिटिकल पार्टी की सीट पे इलेक्ट होकर के एमएलए एमपी बन जाते हैं और फिर उस पॉलिटिकल पार्टी को छोड़ करके दूसरी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर लेते हैं। तो इस केस में उनका डिटेंशन होने के लिए anti defection law schedule tenth of Indian constitution available है, उसके बावजूद भी डिफेक्शन कंटिन्यू है। अभी जो मुद्दा है वो इसलिए हाईलाइट हुआ है कि वहाँ पर बंगाल, वेस्ट बंगाल असेंबली के स्पीकर हैं बिमन बनर्जी, ठीक है, उन्होंने एक डेडलाइन फिक्स की है कि 7 अक्टूबर को जो भी डिफेक्टेड लोग हैं, कौन से, इनमें पर्टिकुलर फोकस है मुकुल रॉय, जिन्होंने बीजेपी की सीट के ऊपर इलेक्शन किया, इलेक्ट होकर के चले गए बंगाल असेंबली में और अब उन्होंने तृणमूल कांग्रेस ज्वाइन कर ली। इसके अलावा दो और ऐसे इंडिविजुअल्स हैं जिन्होंने ऐसे ही बीजेपी की सीट के ऊपर इलेक्शन लड़ा और ज्वाइन कर ली तृणमूल कांग्रेस। तो ऐसे में उनको एक तरीके से आप कह सकते हो एक डिफेक्ट करना, या फिर आप कह सकते हो ये डिफेक्शन जो है इसको रोकने के चलते उनकी मेंबरशिप को कैंसिल करना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। पर वही चीज़ है कि प्रॉपरली काम नहीं कर पाती। वजह कि बहुत सारी चीज़ें तो ऐसी होती है जिनमें जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर, देखो यहाँ पर डिसाइड कौन करता है कि किस मेंबर की मेंबरशिप ख़त्म होगी किसकी नहीं होगी, वो डिसाइड करता है presiding officer. For example Lok Sabha या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की बात करो तो वहाँ पर स्पीकर होते हैं, या स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल, या फिर आप बात करो राज्यसभा की तो वहाँ पर चेयरमैन काम करते हैं। तो ऐसे में Anti-defection Law दूसरे स्टेट्स में भी इसी तरीके से एप्लीकेबल हैं, पर अभी तक भी उनके ऊपर कोई आउटकम नहीं निकल रहा है। तो Anti-defection Law लाने के पर्पज़ क्या था, इसके पीछे आपको पता है आया राम गया राम वाली जो पॉलिटिक्स है वो सारी की सारी जो एन सी ई आर टी की ट्वेल्थ की बुक में वो एक कोटेशन दिया हुआ है कि एक इंडिविजुअल ने इलेक्शन लड़ लिया अपनी पार्टी से, फिर वो जीतने के बाद में दूसरे पॉलिटिकल पार्टी की ज्वाइन कर ली, फिर दूसरे के बाद में वहाँ सेटिस्फाई नहीं हुआ तो दोबारा से अपनी वाली में आ गया, तो वो गया राम आया राम हो गए थे, समथिंग लाइक that. तो उस केस में क्या हो गया कि मुद्दा यहाँ पर यह है कि इस अपनी इच्छा से किसी पॉलिटिकल पार्टी को चेंज करना, फिर दोबारा से आ जाना, और इससे क्या हो गया, डेमोक्रेटिक एथोस पे क्वेश्चन मार्क लग जाता है। तो ऐसे में 1985 में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में 10th schedule add कर दी जाती है, ठीक है। वैसे तो शुरुआत तो हो जाती है डिफेक्शन की जब जनरल इलेक्शन होते हैं ना 1967, जिसमें इंदिरा गांधी जीत करके आती है, कांग्रेस स्प्लिट हो जाती है, ठीक है, कांग्रेस ओ और कांग्रेस आर, और तो इंदिरा गांधी वाली आपको पता ही है कांग्रेस आर है, तो वो जीत करके जब आती है तो उसके बाद में बहुत ज़्यादा डिफेक्शन देखने को मिलता है। तो शुरुआत यहीं से होती है कि चुनाव किसी और पॉलिटिकल पार्टी के बैनर के नीचे जीता और ज्वाइन कर लिया किसी और को। देखो तीन तरीके की हमारे यहाँ पर Anti-defection प्रोविज़न अवेलेबल हैं। पहला तो ये कि किसी पॉलिटिकल पार्टी की सीट के ऊपर इलेक्ट होकर के आप आते हो और फिर दूसरे पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लेते हो ज्वाइन जीतने के बाद में, तो इसमें आप डिसाइड कर लेते हो कि हाँ वॉलंटरीली आप छोड़ रहे हो उस पार्टी को, तो इस केस में उस एमपी या एमएलए का जो भी आप कह सकते हो कि आ, क्या नाम है इसका, कि वो उनकी मेंबरशिप ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। तो इसका मतलब वो जानबूझ करके अपनी पॉलिटिकल पार्टी की मेंबरशिप ख़त्म कर रहे हैं। दूसरा सिनेरियो ये कि कोई इंडिपेंडेंट मेंबर, निर्दलीय अगर चुनाव जीत करके आ गया और उसने कोई पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर ली तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। और तीसरा सिनेरियो कि कोई नॉमिनेटेड मेंबर, जैसे राज्यसभा में नॉमिनेट होते हैं, ठीक है, 12 मेंबर्स, तो उनको ये कहा जाता है, उनके लिए प्रोविज़न है कि उनके नॉमिनेशन के 6 महीने तक नॉमिनेशन के बाद में कमिंग जो सिक्स मंथ्स है उसमें अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, और छः महीने एक बार निकल गए तो उसके बाद में कोई पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन नहीं कर सकते। और अगर वो छः महीने बाद में पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करते हैं तो उनके बाद में उनके अगेंस्ट में एंटी डिफेक्शन सूट शुरू हो जाएगा। अच्छा, कौन डिसाइड करता है? प्रिजाइडिंग ऑफिसर, ये मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूँ। अब बात यह है कि इतना ज़्यादा प्रॉब्लम हो चुकी है, इतनी ज़्यादा इश्यूज है, फिर भी सोल्यूशन नहीं अवेलेबल है, क्योंकि प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो है ना अपने मनमानी करते हैं कि कई बार तो ऐसा होता है कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का सेशन तक कंप्लीट हो जाता है, तब तक भी वो डिफेक्शन का मुद्दा है वो अटका रहता है, ठीक है, क्योंकि इसमें टेंथ शेड्यूल में कोई टाइम फ्रेम नहीं दी हुई है कि इतने दिनों के अंदर या इतने महीनों के अंदर वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जानी चाहिए, या बंदे को जो डिफेक्ट आप कर रहे हो उसको फिर मेंबरशिप उसकी ख़त्म कर दो। अभी आप रिसेंटली देखो कि क्या एंटी क्वेश्चन ये आता है कि Anti-defection Law ने गवर्नमेंट की स्टेबिलिटी इंश्योर कर दी है? जी बिल्कुल भी नहीं। अभी राजस्थान का मुद्दा दो हज़ार बीस में सचिन पायलट और अशोक गहलोत के बीच में जो राइवलरी थी, अशोक गहलोत ने मतलब बाड़ाबंदी कर दी थी अपने एम एल एस की कि कैसे भी करके कोई भी कांटेक्ट ना कर पाए। कर्नाटका में गवर्नमेंट कॉन्स्टिट्यूट होने वाले बनने वाली थी, तो उस टाइम पर भी इसी तरीके के देखे गए थे कि बस भर भर के एम एल एस की होटल्स में ले जाई जा रही है, जिससे कि अपोजिशन पार्ट अपोजिशन वाले जो लोग हैं वो कहीं टैकल ना कर ले, खरीद ना ले एम एल एस को, ठीक है। तो ये चीज़ें चलती रहती हैं, इंडिया की जो पॉलिटिक्स है इसमें ये कॉमन हो चुकी है, ठीक है, पर अभी तक भी कोई सोल्यूशन नहीं है। मतलब सरकारें फिर भी स्टेबल नहीं हो पा रही हैं। सरकारों को स्टेबल बनाने के लिए ये प्रोविज़न लाए गए थे Anti-defection Law वाले। अब ये बात है, सजेशन क्या है? देखो, सुप्रीम कोर्ट का तो ये कहना है कि लॉ है ना वो अपनी जो भी रिकमेंडेशन लेकर के आया था, जिस भी वजह से इस लॉ को, Anti-defection Law को लाया गया था, उन सभी में फेल हो रहा है। इसके अलावा हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट रह चुके हैं पहले हामिद अंसारी जी, उनका ये कहना है कि ये जो लॉ है ये सरकारों को सेव करने के लिए है और वो भी तब यूज़ किया जाता है जब नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाता है, उसके पहले तो काम में ही नहीं लिया जाता ऐसे लॉज को। मतलब सरकार कब अलर्ट होती है? जब उस सरकार गिरने वाली होती है ना, तब जाके अलर्ट होती है कि हाँ यार किसी ने डिफेक्ट कर लिया, उसके पहले वो ध्यान ही नहीं देते हैं। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने तो यहाँ तक सजेस्ट कर दिया कि किसी भी इंडिविजुअल जिसने डिफेक्शन किया है, अपनी पार्टी छोड़ करके कहीं और जो गया है या तीनों केसेस में से कोई और, तो उसको एडजुडिकेट करने का राइट इलेक्शन कमीशन के पास में हो। या और कुछ आर्ग्यूमेंट्स ऐसे आते हैं कि प्रेसिडेंट और गवर्नर जो हैं वो डिसाइड करे डिफेक्शन से रिलेटेड मुद्दा। तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने पार्लियामेंट से कहा है कि क्यों ना आप एक इंडिपेंडेंट ट्रिब्यूनल स्टैब्लिश कर दो जो कि इस तरीके के मुद्दों को सेपरेटली टैकल कर सके, और वो ट्रिब्यूनल को हेड कौन करेगा? रिटायर्ड जज हो जो कि हायर जुडिशरी से बिलोंग करते हो, ठीक है। तो ये है पूरा मुद्दा और ये कुछ सजेशंस हैं, ये इसके आगे चलते हैं आगे।
नेक्स्ट है डीप ब्रेन स्टिमुलेशन। देखो इस आर्टिकल में ये बताया जा रहा है कि University of California San Francisco यहाँ पर सक्सेसफुली एक ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया गया है जो भी डिप्रेशन का शिकार लोग हैं उनके लिए। बेसिकली डिप्रेशन को क्या बोला जाता है, साइकियाट्रिक, साइकियाट्रिक डिसऑर्डर। अब उस डिसऑर्डर को कंटेन करने के लिए तरीका क्या है कि बोला ब्रेन के अंदर अगर थोड़ा बहुत इलेक्ट्रिकल स्टिमुलस मिल जाए तो वो जो एक कहता है ना कि ब्रेन भी एक तरीके से इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स पे ही काम करता है, हमारी पूरी बॉडी पे कंट्रोलिंग ब्रेन के थ्रू जो हो रही है वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के थ्रू ही होता है। तो ऐसे केस में क्या किया जाता है कि ये जो डी बी एस है ना, डीप ब्रेन स्टिमुलेटर, इसमें क्या होता है, एक जनरेटर हो गया और एक वायर के थ्रू कनेक्शन दिया जाता है और स्पेसिफिक लोकेशन पे उस वायर से इलेक्ट्रोड इंस्टॉल कर दिया जाता है ब्रेन में। अब जैसे ही कोई डिप्रेशन का शिकार हो रहा है तो उस केस में क्या किया जाता है, यहाँ से जनरेटर से पल्सेस दी जाती हैं, इलेक्ट्रिक शॉक जाता है माइन्यूट वोल्टेज का, और वो जा करके ब्रेन में रिफ्रेश कर देगा और उसके बाद में जो डिप्रेशन के शिकार लोग हैं उनको बचाया जा पाया है। तो ये है मेन कॉन्सेप्ट जिसको आप देख सकते हो यहाँ पर American Association of Neurological Surgeons, इन्होंने मिलकर के काम किया है और जो अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ पर ये चीज़ सक्सेसफुली इम्प्लीमेंट की जा पाई है। तो जो मेन थीम थी वो हमने समझ ली, आगे चलते हैं। नेक्स्ट है फेसबुक और व्हाट्सएप में क्या प्रॉब्लम आई। देखो अभी रिसेंटली देखा गया, मंडे की रा-, मंडे की रात की बात है, जब छः घंटे फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम ये सारे काम करने बंद कर गए थे। तो ऐसे में केओस मच गया। प्रॉब्लम क्या हुई, हुआ क्या था? तो देखो फेसबुक की तरफ से तो ये कहा जा रहा है कि हमारे इंस्ट्रूमेंट्स में ही इंटरनल सिस्टम जो है वो प्रॉब्लम, प्रॉपरली काम नहीं कर पाया था, जहाँ पर हम इजीली एक्सेसिबिलिटी इंश्योर नहीं कर पा रहे थे, बोले इसकी वजह से प्रॉब्लम है। फिर सवाल ये आता है कि वो जो इंटरनल सिस्टम में जो प्रॉब्लम आ रही है उसके लिए क्या कहीं कोई साइबर अटैक इशू है? तो आंसर तो ये मिल रहा है कि देखो जी अभी तक तो हमें कोई ऐसा डाउट नहीं लग रहा है कि कोई साइबर अटैक हुआ है और उसकी वजह से अटैक हैकर्स ने कोई इशू क्रिएट किया हो या फिर जो यूजर्स हैं उनका डेटा कॉम्प्रोमाइज़ हुआ हो। सवाल ये है कि यह पहली बार ऐसा हुआ है? जी बिल्कुल नहीं, इसके पहले भी हो चुका है, जिसमें बार-बार यहाँ पर आप देख सकते हो अलग-अलग टाइम पे ये इंसिडेंट हो चुके हैं। जैसे कि 45 मिनट्स का पहले ही आप देख सकते हो, अ, लगभग इसी साल में मार्च के टाइम पे हुआ था प्रॉब्लम। 2020 में व्हाट्सएप के साथ प्रॉब्लम हुई थी, ठीक है। यही चीज़ें बताई जा रही हैं, ज़्यादा कुछ खास नहीं है, बस ये था कि हाँ इंटरनल इश्यूज़ को ही यहाँ पे बताया जा रहा है मेनली, ठीक है। आगे चलते हैं। और कल वाला Nobel का तो आपने, आपने पढ़ ही लिया होगा ना, जो Nobel इन मेडिसिन या फिजिशियंस को जो मिलता है, इसमें मेन जो टारगेट था वो क्या था, देखो कि जो सेंसेस हैं हमारी बॉडी में, जैसे हम टेस्ट करते हैं, टच को फील करते हैं, स्मेल करते हैं, सुनते हैं, ठीक है, तो या देखते हैं, तो ये हमारे पांच सेंसेस हैं। तो इनमें टच वाला जो सेंस है ना उसके ऊपर रिसर्च की गई और रिसर्च में ये पता किया गया कि कौन-कौन से हमारे बॉडी में सेंसर्स हैं जो कि, जैसे मान लो मिर्ची लग गई, ठीक है, अब मिर्ची लगने पे जो मेन कंटेंट है उसका कहाँ पर कौन से जीन्स पे इफेक्ट जाता है वो पता पड़ गया। या फिर कोई हमारे स्किन के ऊपर कोई हम शार्प चीज़ को टच करें तो वो ऐसा लगता है कि हाँ कुछ पिंचिंग पेन होता है, तो उसको सेंस कौन-कौन से जीन्स करते हैं, तो उसके ऊपर उन्होंने प्रॉपरली स्टडी की। इससे क्या हो गया, सेंसर्स के बारे में और अच्छी डिटेल डेवलप हो पाई। और साथ-साथ में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि ये जो पेन किलर्स होते हैं, जैसे एक एक्सपर्ट ने ये अपने इंटरव्यू में बोला कि पेन किलर के लिए जो टेक्नोलॉजीज यूज़ करते हैं वो बोला बहुत ही एफिशिएंटली काम कर पाएगी। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट ये अपने आप में रिसर्च है और Nobel जो प्राइज़ दिया गया उसी चीज़ के लिए दिया गया है। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे, अच्छा गर्म ठंडा वो सारी चीज़ें इसमें बताई हुई थी। एक चीज़ आप अब मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे, कल का पढ़ा हुआ है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखो कि जो, अ, मेडिसिन्स के लिए जो Nobel अवार्ड मिलता है वो किसको दिया गया है 2021 का, ठीक है। आज देखो केमिस्ट्री का मिल गया जो हमें न्यूज़ में कल मिल जाएगा, कल उसकी केमिस्ट्री वाले की डिटेल डिस्कस कर लेंगे। तो चलिए अब न्यूज़ डिस्कस कर लेते हैं, ये आउट एक्सप्लेन वाला पोर्शन तो हमारा कवर हो ही गया है एक बार। नेक्स्ट आ गया हम फ्रंट पेज पे, जिसमें देखो मूडी ने इंडिया की जो आउटलुक है इकोनॉमी की उसको नेगेटिव से स्टेबल की तरफ मूव कर दिया है। अब इसमें देखो कि रिस्क थोड़ी सी डाउन हुई है, फाइनेंशियल सिस्टम है वो अब रिकवर कर रहा है, तो इसके चलते रेटिंग एजेंसी मूडी ने इंडिया की जो कैटेगरी है वो नेगेटिव से स्टेबल की तरफ मूव कर दिया है। इसके पीछे वजह क्या है, एक तो कंट्री के पास में फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व अच्छा खासा है, दूसरा लोकल करेंसी भी है वो भी सस्टेन करने वाली है, तो ऐसे में B A A three category, ठीक है ना, उसकी रेटिंग इशू की गई है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो पहले जो रेटिंग दे रखी थी वो थी बी ए ए टू, उससे मूव कर दिया है B A A three category पे, ठीक है। तो इसके पीछे जो वजह थी वो हमने देख ही ली है। अच्छा, कारण क्या-क्या रहे, एक तो बैंकों ने जो भी बैड लोन थे उनसे पैसा रिकवर किया है अच्छा खासा पाँच पॉइंट जीरो एक लाख करोड़ रुपए, ठीक है। गवर्नमेंट ने भी बैंकों को बचाने के लिए 2017-18 से 2021-22 के बीच में लगभग 3 लाख करोड़ रुपए तक प्रोवाइड कर दिए हैं, जिसको आप कह सकते हो कैपिटल इन्फ्यूज़न। इसके अलावा आप देख सकते हो जो नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है उसको भी 30,600 करोड़ रुपए तक अलोकेट किए हैं गवर्नमेंट ने। तो ये क्या है, स्टेबिलिटी की तरफ जा, जाते हुए दिखाई दे रही है हमारी इकोनॉमी। इसके अलावा एक छोटी सी न्यूज़ है जिसमें बताया जा रहा है कि अगर 15 साल से पुराना व्हीकल है, ठीक है, तो और वो अपने जो व्हीकल रजिस्ट्रेशन है उसको रिन्यू कराना चाहता है तो उनको अब 8 गुना ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा। तो आपको पता ही है कि national scrap policy government of India ने पहले से ही लॉन्च कर दी है, national scrapping vehicle scrapping policy. तो उसी को इम्प्लीमेंट करने के चलते मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवे ने अपनी तरफ से जो रूल्स अवेलेबल है जिनका नाम है central motor vehicle vehicle rules 2021, जिनमें ट्वेंटी थर्ड अमेंडमेंट कर दिया गया है और ये एनफोर्समेंट में आ जाएंगे 1 अप्रैल 2022 से, ठीक है, लागू हो जाएंगे। तो इसमें क्या कर दिया है कि 15 साल से पुराना अगर कोई व्हीकल है तो उनको 8 गुना ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा अगर वो रजिस्ट्रेशन को रिन्यू करवाना चाहते हैं तो। अब यहाँ पर दिया हुआ है सारा डिटेल, कार के लिए, मोटर बाइक के लिए, बस के लिए, ट्रक्स के लिए, सब के लिए अलग अलग। ओके, आगे चलते हैं। फिर हम आ गए इकोनॉमी पेज पे। तो यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि कोल की कमी के चलते इलेक्ट्रिसिटी प्रॉपरली प्रोड्यूस नहीं हो रही है, तो गवर्नमेंट ने क्या किया है कि कैप्टिव माइंस है ना, उनके लिए बोलता है कि बोला गया है कि वो अपने 50% आउटपुट को सेल कर सकते हैं। That means captive mining सबसे पहले समझनी हमारे लिए ज़रूरी है। कैप्टिव माइनिंग का मतलब ये हो गया कि जो भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने वाले या फर्म्स हैं या जो स्टील प्रोड्यूस करने वाले फर्म्स हैं जिनके अंदर कोल की ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, तो जो प्लेटफॉर्म या आप कह सकते हो जो कंपनीज हैं, जो फैक्ट्रीज हैं जहाँ पर ये काम हो रहा है, उनकी खुद की माइंस हो कोल की, तो वहाँ से वो प्रोडक्शन करते हो कोयले का, तो वो हो गई कैप्टिव माइनिंग। तो उसमें बता दिया गया कि अप्रूवल दे दिया गया है, और किस बेसिस पे, मिनरल कंसेशन रूल्स 1960, इसमें चेंजेस लाए गए हैं और लगभग 100 कोल ऑपरेटर्स को अलाउ किया है कि वो लिग्नाइट ब्लॉक्स, अब देखो तीन चार तरीके के कोयले होते हैं जिनमें सबसे ज़्यादा कोल कंटेंट अगर देखोगे तो वो आपको मिल जाएगा किसमें, एंथ्रासाइट में, दूसरा होता है बिटुमिनस, तीसरा लिग्नाइट और चौथा पीट। तो लिग्नाइट में अगर कार्बन कंटेंट देखोगे ना कोल में, लिग्नाइट टाइप में, तो ये बिटुमिनस और एंथ्रासाइट से कम होता है, ये लगभग 40% या 50% के अराउंड इसके अंदर कार्बन कंटेंट होता है। तो पॉइंट क्या है कि ये पोल्यूशन तो बहुत ज़्यादा क्रिएट करता है, पर वही बात है कि एनर्जी क्राइसिस को हमें हैंडल करना है तो क्या किया जाए। और हाँ, लिग्नाइट के रिजर्वॉयर्स की बात की जाए तो वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा रिजर्वॉयर्स अगर देखें ना लिग्नाइट के, पर्टिकुलर एशिया में, वर्ल्ड का तो नहीं, एशिया में, वो इंडिया में ही है। पर लिग्नाइट आपको पता है कि content wise, carbon content wise bituminous और एंथ्रासाइट से थोड़ा वीक है, पर वही है मजबूरी आ गई तो क्या कर दिया कि जो अपनी खुद की एनुअल कोल आउटपुट है ना पर्टिकुलरली लिग्नाइट की, उसको 50% तक जो भी प्रोड्यूसर है, स्टील प्लांट वाले हो चाहे फिर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूसर हो, वो क्या कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, बेच सकते हैं। इससे क्या होगा कि जो कोल सप्लाई में इश्यूज आ रहे हैं उन इश्यूज को टैकल करना पॉसिबल हो पाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं।
नेक्स्ट जो है ना वो आर्टिकल है that is कि कॉम्पिटिटिव कंपटीशन अगर ओपन कर दिया जाए डिस्कॉम्स में तो उससे उनकी एफिशिएंसीज आ सकती है। अब बात यह है कि स्टेट्स क्या डिसाइड करते हैं, क्योंकि जो इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन का काम है वो स्टेट लेवल पे कंपनीज काम करती हैं वो है। तो लगभग लगभग सभी स्टेट गवर्नमेंट अपनी तरफ से इनिशिएशन ले चुकी है, शुरुआत कर चुकी है कि जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर है उसमें गवर्नमेंट की मोनोपोली ना रहे। अब देखो इलेक्ट्रिसिटी बिल है उसमें अमेंडमेंट लाया जाएगा प्रॉपर, और उससे ये होगा कि अलग अलग प्राइवेट सेक्टर के जो भी डिस्कॉम कंपनीज हैं उनको ओपन ओपन किया जाएगा। इससे क्या होगा कि वो एक दूसरे से कम्पीट करेंगे और कंज्यूमर, इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूमर्स के पास में ऑप्शंस अवेलेबल होंगे कि हाँ जी उनको बढ़िया सर्विस कौन दे रहा है सस्ती से सस्ती रेट के ऊपर। तो इसके लिए इंडियंस जो पावर सेक्टर की सबसे बड़ी कमी है that is inefficiency. अब चाहे वो inefficiency financial point of view से देखो या फिर जो पावर जनरेशन के लिए रिक्वायरमेंट जो अपस्ट्रीम जनरेशन है, that means आप जान सकते हो कि वहाँ पर जो प्रोडक्शन हो रहा है इलेक्ट्रिसिटी का, चाहे वो नेचुरल गैस बेस्ड हो, चाहे coal thermal power plant system based हो, या फिर आप देख सकते हो न्यूक्लियर पावर सिस्टम बेस्ड हो, अलग अलग वेरिएशन आपको पता ही है कि अलग अलग इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन प्रोड्यूस करने के मेथड्स हैं। और इसके अलावा डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर में हर एक जगह पे बहुत ज़्यादा क्राइसिस हैं और इन फंडामेंटल इश्यूज़ को टैकल करना ज़रूरी है। इसके अलावा इनएफिशिएंसी ये हमने देख लिया, पुअर बिलिंग सेगमेंट, चोरी होना बहुत ज़्यादा बिजली का, गांव में जाकर के देखो चोरी ज़बरदस्त तरीके से होती है। फिर उसके बाद में स्टेट गवर्नमेंट क्या कर देती है, गवर्नमेंट के ऊपर दबाव ये बनना शुरू हो जाता है कि बिल माफ़ करो, बिल माफ़ करो, तो पॉपुलिस्ट पॉलिसीज़ के चलते सरकारें फिर बिल माफ़ करनी शुरू कर देती है। ठीक है, तो ऐसे में स्टेट ऑन डिस्कॉम जो है, डिस्कॉम मतलब डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है, वो लगातार स्ट्रगल कर रही है, बहुत सारा नुकसान का सामना कर रही हैं। और क्वेश्चन है कि वाकई में ये जो सरकारी डिस्कॉम कंपनीज हैं ये क्या कंटिन्यू कर सकेंगी प्रॉपरली, ये चीज़ बहुत बड़ा सवाल है। और इसी चीज़ को टैकल करने के लिए क्या किया जा रहा है, प्राइवेटाइजेशन की तरफ पुश। पर वही चीज़ है, कुछ एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि ये सब ऑप्टिमल अप्रोच है। ऑप्टिमल का मतलब कि बेस्ट आउटकम नहीं मिलेगा आपको प्राइवेटाइजेशन करने से, क्योंकि आपको भी पता है कि इलेक्ट्रिसिटी में सब्सिडी और ये कितनी मिलती है, इसकी वजह से जो यूज़र है उसके पहले ही कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा है। और गाँव में तो आपको पता ही है कि अभी भी एग्रीकल्चर के अंदर बहुत ज़्यादा इशू आते रहते हैं। ठीक है, वैसे तो एक्सपर्ट्स का ये कहना होता है कि अगर इलेक्ट्रिसिटी सब्सिडी को रेगुलेट प्रॉपरली करनी शुरू कर देना सरकार, तो उससे क्या होगा, वाटर स्कैसिटी, वाटर क्राइसिस को भी हम कंट्रोल कर पाएंगे। ठीक है, बाकी जो मेन मुद्दा था वो तो हमने देख लिया। इसके अलावा इसके अलावा आगे जो न्यूज़ है वो ये देखो, ऑयल प्राइसेस राइज हो चुकी है क्योंकि OPEC plus countries ने ये डिसाइड कर रखा है कि वो प्रोडक्शन को राइज नहीं करेंगे। डीजल पेट्रोल के भाव आपको पता ही है कितने ज़्यादा हाई हो चुके हैं। अब आपके सामने एक छोटी सी न्यूज़ है, वो आप उसके बारे में न्यूज़ तो खैर इतनी काम की नहीं है, पर आप ये देखोगे आर ई आई टी और I N V I T, investment infrastructure trust, ठीक है, और रियल एस्टेट ट्रस्ट जो आर ई आई टी, इनके बारे में आप पूरा डिटेल से पढ़ोगे क्योंकि इन पे बेस्ड क्वेश्चन बन सकते हैं UPSC prelims point of view से। इसके अलावा एक न्यूज़ और इंपॉर्टेंट है, उस पर नज़र डालते हैं। फिर देखो छोटी सी न्यूज़ ये है, ताशी और नुंगशी मलिक, ये दोनों की दोनों अभी माउंट, देखो इन्होंने माउंट एवरेस्ट तो 21 साल की उम्र में ही फतेह कर ली थी। फिर इसके बाद में अभी ये दोनों आल्प्स, आल्प्स माउंटेन्स कहाँ पर है, सदर्न यूरोप, ठीक है। तो वहाँ पर दो माउंट्स हैं, एक तो ब्रिट हॉर्न और एक है एलिन, एलेलिन हॉर्न, एलेलिन हॉर्न और ब्रिट हॉर्न। इनकी हाइट लगभग 4000 मीटर से ज़्यादा है। तो इन, इन्होंने यहाँ पर अपनी हाइट्स पे ये मतलब पहुँच चुकी है। तो ये थोड़ी सी न्यूज़ थी छोटी सी, क्वेश्चन बन जाए मे बी माउंटेनियर्स से रिलेटेड। तो जो भी देखो इंपॉर्टेंट इश्यूज थे उनको डिटेल में हमने देख लिया है। अब से ये पैटर्न यही रहेगा, पहले एक्सप्लेन page और फिर उसके बाद में बची हुई न्यूज़। ओके, तो इस डिस्कशन में इतना ही था। Thank you very much for watching this video.